सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ऑल इंडिया के NURSING वालों के लिए ESIC की तरफ से परमानेंट बम्पर भर्ती यहाँ पर आ चुकी है। और सबसे बड़ी खुशी की बात है कि यहाँ पर आवेदन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। आज से ही, अभी से ही आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो और यहाँ पर डायरेक्ट गवर्नमेंट जॉब पा सकते हो। तो यहाँ पर PERAMEDICAL और NURSING वालों के लिए बम्पर भर्ती और यहाँ पर फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। पूरा अपडेट यहाँ पे आ चुका है, कितने पद है और यहाँ पर फॉर्म कौन-कौन भर सकता है, सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या रहने वाला है, ए टू जेड जानकारी यहाँ पर हम आपको बताने वाले हैं। यहाँ तक कि इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर हम आपको अप्लाई करके भी दिखाएँगे कि घर बैठे आप किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हो। तो आप यहाँ पर गांधी जयंती का तोहफा भी आप मान सकते हो। आज ये आपके लिए वैकेंसी निकल चुकी है। तो चलिए देख लेते हैं ESIC requirement 2023। ESIC में PERAMEDICAL NURSING staff के पदों के लिए आवेदन शुरू। अब यहाँ पर ये आप देख सकते हो और ये रहा इसका पूरा बायोडाटा। कर्मचारी राज्य बीमा निगम की ओर से विभिन्न राज्यों में PERAMEDICAL NURSING staff के पदों पर बम्पर भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती ग्रुप सी के अंतर्गत कुल 1000 प्लस यानी कि 1038 रिक्त पदों पर की जाएगी। भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ESIC के ओर से आवेदन प्रक्रिया आज यानी कि 1 अक्टूबर से शुरू कर दी गई है। 1 अक्टूबर से फॉर्म स्टार्ट है। यहाँ पर आप बोलेंगे लास्ट डेट क्या रहने वाली है, तो इसका जो लास्ट डेट है वो 30 अक्टूबर 2023 रहने वाला है। तो अगर आपको ESIC में NURSING PERAMEDICAL का फॉर्म भरना है तो 30 अक्टूबर से पहले पहले ही भरना होगा। जो भी उम्मीदवार सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे हैं और इस भर्ती के लिए योग्य है तो वे तुरंत ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर फॉर्म को भर दे। अब यहाँ पर आप बोलेंगे योग्य कौन-कौन है, एलिजिबिलिटी क्या रखी गई है, योग्यता क्या रखी गई है, तो उसकी भी चर्चा हम करेंगे, इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको दिखाएँगे। चलिए ये देखिए, तो इसकी अधिकृत वेबसाइट है E S I C government dot in. यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर रिक्वायरमेंट टू PERAMEDICAL पोस्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है। अभी लाइव प्रूफ भी आपको दिखाएँगे ताकि आपको पूरा यहाँ पर यकीन हो।
इसके बाद मांगी गई जानकारी दर्ज आपको करनी है, फोटोग्राफ, हस्ताक्षर, पेमेंट वगैरह। इस निर्धारित किया गया आवेदन शुल्क जमा कराना है। आवेदन का प्रिंट आउट निकाल ले। एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट निकालने के अंतिम तिथि यहाँ पर 14 नवंबर 2023 निर्धारित की गई है। तो ये प्रिंट आउट का लास्ट रहने वाला है और फॉर्म का लास्ट यहाँ पे 30 अक्टूबर रहने वाला है। फॉर्म स्टार्ट है एक अक्टूबर से। तो चलिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आपको पूरा जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड हम करवाते हैं। बट उससे पहले जान लो एप्लीकेशन फॉर्म फीस, कितना फीस आपका लगेगा। तो E S I C requirement, इस भर्ती में आवेदन पत्र भरने के साथ ही शुल्क आपको जमा कराना है। आवेदन शुल्क general O B C A W S वर्ग के लिए पाँच सौ रुपये है और S C S T, P W D और ई एस एम महिला डिपार्टमेंट के उम्मीदवारों के लिए दो सौ पचास रुपये निर्धारित किया गया है। तो बहुत ही अच्छी बात है, देखो फीस भी बहुत ही कम है और ये परमानेंट भर्ती आपके लिए रहने वाली है। चलिए और भी जानकारी यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवा देते हैं हम। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर आप तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर भी हमको नोटिफिकेशन दिखाओ और रजिस्ट्रेशन कैसे करना है इसका प्रोसीजर भी हमको बताओ। तो चलिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको ले चलते हैं। ओके, सो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे E S I C government dot in ये आपको टाइप कर लेना है। और जैसे आप ये टाइप करके सर्च करते हो तो ये ई एस आई सी की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गई। और यहाँ पर ये जो लाइन निकल रही है ग्रीन के ऊपर वाइट में, इस पर थोड़ा गौर करो आप, साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है। अभी ये यहाँ पर दिखाई देगा NURSING और PERAMEDICAL का, ये जो लाइन देख पा रहे हो ना आप, ये निकल रही। Click here to submission online requirement the paramedical post E S I C. तो जैसे ही इस पर क्लिक करते हो ये हमारा नया पेज ओपन हो जाता है, जहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है requirement of group C paramedical nursing staff for E S I C medical education institute, ठीक है। और ये रहा इसका पूरा biodata. Application form starting date एक अक्टूबर, क्लोजिंग डेट तीस अक्टूबर और एडिटिंग फॉर्म तीस October, last date print application form चौदह नवंबर, ऑनलाइन फीस पेमेंट एक से तीस अक्टूबर। तो ये पूरा टाइम टेबल आपके लिए रहने वाला है। अब बात आती है कि रजिस्ट्रेशन कैसे करें, तो येलो कलर में आपको ब्लैक दिख रहा होगा, click to here new registration, तो इस पर क्लिक करना है। तो नया इंटरफेस ओपन हो जाता है। पांच स्टेप और यहाँ पर पेमेंट सहित छः स्टेप, छः स्टेप में आपका फॉर्म भरेगा। तो पहले तो बेसिक इंफॉर्मेशन, जो आपकी बेसिक डिटेल है वो फिलअप करनी है। फिर आपको फोटो सिग्नेचर यहाँ पर अपलोड करने हैं, फिर आपको डिटेल फिलअप करनी है, फिर आपको प्रीव्यू देख लेना है, फिर आपको यहाँ पर अपलोड्स, जो बेसिक सिग्नेचर वगैरह है वो अपलोड्स करने होंगे, आपके डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने होंगे, फिर आपको पेमेंट करना होगा, ऑनलाइन आप कर सकते हो। तो ये सिक्स स्टेप यहाँ पे रहने वाली है। तो बेसिक इंफॉर्मेशन में आपका नाम, first name, last name, middle name, ये आपको फिलअप कर देना है। और फिर यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर अगेन आपको कंफर्म कर देना है। फिर यहाँ पर आपको ईमेल आईडी और थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन, फिर ये आपको सिक्योरिटी कोड, ये वाले, ये सिक्योरिटी कोड यहाँ पर फिलअप कर देने हैं, ठीक है। और ये रहा सिक्योरिटी कोड, यहाँ पर आपको फिलअप कर देने हैं। उसके बाद फिर आपको सेव और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो ये आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और टी आपके मोबाइल नंबर पर आ जाएगा। ये आपकी बेसिक डिटेल हो गई। फिर फोटो और सिग्नेचर, पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो आपको अपलोड करने होंगे। और रही बात डॉक्यूमेंट्स की, तो वही आपका दसवीं का मार्कशीट, बारहवीं का मार्कशीट, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पर क्लियर मैं कर देता हूँ। दसवीं का मार्कशीट, बारहवीं का मार्कशीट, NURSING का degree diploma, B S nursing, G N M, ठीक है, जो भी आपके पास है। और फिर आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट और आईडी प्रूफ, आधार हो गया, पेन हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस जो भी है वो आपको यहाँ पर अटैच करना होगा। साइबर कैप वाले से भी आप ये फॉर्म भरवा सकते हो, ये वेबसाइट मैंने आपको बता दी है। बाकी टेलीग्राम फॉलो कर रखा होगा तो वहाँ पर भी इसका लिंक आपको प्रोवाइड करवा देंगे। बाकी MKS Academy पे तो इसका लिंक ऑब्वियसली बात है आपको मिल ही जाएगा और बहुत ही अच्छी VACANCY है रहने वाली है। और अब बात कर लेते सिलेबस की, ए एस आई इसका सिलेबस क्या रहने वाला है। तो NURSING सब्जेक्ट से क्वेश्चन बनेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ये आपका मिडवाइफरी, हेल्थ एजुकेशन हो गया, बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ NURSING, ठीक है। तो ये और भी है यहाँ पे, जैसा कि biochemistry, microbiology, mental health, nursing, ये काफ़ी सारा pdf है। तो ये mks Academy app पर आपको अवेलेबल हम करवा देंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और इसका लिंक नीचे दे रखा है, वहाँ से भी आप इसको क्या कर सकते हो, आप इसको download कर सकते हो। और टेलीग्राम का लिंक भी नीचे दे रखा है।